नमस्कार छात्रों, मैं डॉक्टर रवि, सहायकाचार्य ऋषिकुल संस्कृत महाविद्यालय गुरुग्राम से। आज हम संज्ञा की परिभाषा व भेदों के विषय में चर्चा करेंगे। संज्ञा की परिभाषा देखते हैं। किसी भी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान, गुण, जाति या भाव, दशा आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। देखिए, सामान्य शब्दों में अगर कहें तो संज्ञा का अभिप्राय नाम से है। इस संसार में हमें जो भी वस्तु दिखती है, जो भी पदार्थ इस संसार में विद्यमान है, उसका कुछ ना कुछ नामकरण अवश्य किया गया है, उसकी कुछ ना कुछ संज्ञा रखी गई है, उसी को संज्ञा कहते हैं। उदाहरण के तौर पे देखते हैं, शाहजहां ने कश्मीर में सेबों की सुंदरता देखी। देखिए, इस वाक्य में शाहजहां, कश्मीर, सेब, सुंदरता, ये सब क्या है? संज्ञा शब्द है। अब प्रश्न उठता है कि संज्ञा के प्रकार या भेद कितने हैं? तो संज्ञा के भेद पर सभी व्याकरण एकमत नहीं है, परंतु अधिकतर संज्ञा के पांच भेद मानते हैं जो निम्नलिखित हैं। प्रथम है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा है जातिवाचक संज्ञा, तीसरा है भाववाचक संज्ञा, चौथा है द्रव्यवाचक संज्ञा और पांचवा है समूहवाचक संज्ञा। आइए अब हम सबसे पहला जो संज्ञा का भेद है व्यक्तिवाचक संज्ञा, इसके विषय में जानते हैं। जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। अर्थात गांधी जी, कृष्ण, मोहन, राधा, दिनेश, हिमाचल, हिमालय, उत्तर, पश्चिम, दक्षिण, पूर्व, भारत, नेपाल, इस प्रकार कोई भी एक विशेष वस्तु का जिस नाम से हमें बोध होता है, ज्ञान होता है, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। आइए अगला भेद देख लेते हैं, जातिवाचक संज्ञा। जिन संज्ञा जिन संज्ञाओं से एक ही प्रकार की वस्तुओं अथवा व्यक्तियों का बोध हो उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे नागर, गांव, घर, आम, तोता, नदी, हाथी, मनुष्य, माता, पहाड़ आदि। अब इन जो ये शब्द हैं, जैसे हाथी है, अब इस शब्द से पूरी हाथी जाति का बोध हो रहा है। लड़का, अब इस लड़का शब्द से सभी लड़कों का बोध हो रहा है, इसलिए इन्हें जातिवाचक संज्ञा शब्द कहते हैं। आइए अगला इसका भेद देखते हैं, भाववाचक संज्ञा।
जिस संज्ञा शब्द से व्यक्ति या वस्तु के गुण या धर्म, दशा अथवा व्यापार का बोध हो उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। यहाँ पर धर्म, गुण, अर्थ और भाव प्राय पर्यायवाची शब्द हैं, जैसे लंबा, बूढ़ा, नम्रता, समझ, चाल, मिठास आदि। अगला भेद है समूहवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा से वस्तु अथवा व्यक्ति के समूह का बोध हो उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे व्यक्तियों का समूह, सेना, भीड़, झुंड, जनता, सभा, गिरोह, दल, वस्तुओं का समूह, गुच्छा, कुंज, मंडल, गोद इत्यादि शब्द। ये सब समूहवाचक शब्द होते हैं। अगला जो अंतिम संज्ञा का भेद है वो है द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्य का सामान्य रूप से अर्थ देखें तो जो द्रव्य तरल रूप में वस्तुएं होती हैं। जिस संज्ञा से नाप तोल वाली वस्तुओं का बोध हो उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि द्रव्यवाचक संज्ञा से किसी ऐसी वस्तु का बोध होता है जो पदार्थ तो है परंतु उसे गिना नहीं जा सकता, उसका परिणाम हो सकता है। द्रव्यवाचक संज्ञा का प्राय बहुवचन नहीं होता, जैसे दूध, लोहा, पीतल, चावल, पेट्रोल, घी, तेल, सोना, चांदी आदि। ये शब्द क्या हैं? द्रव्यवाचक, किसी न किसी द्रव्य के विषय में बता रहे हैं, सूचित कर रहे हैं, इस कारण से इन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा शब्द कहा जाता है। संज्ञा भेदों का परस्पर परिवर्तन। देखिए, जो शब्द होते हैं संज्ञा के वो आप, आपस में परिवर्तित हो जाते हैं। आइए समझते हैं किस प्रकार से। जो हम संज्ञा के भेद देखते हैं वो अध्ययन की सुविधा हेतु है। भाषा में इस बात का अधिक महत्व है कि वाक्य में प्रयुक्त होकर वह शब्द क्या प्रकार्य कर रहा है। कदापि व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द का प्रयोग जातिवाचक के रूप में तथा जातिवाचक संज्ञा शब्द का प्रयोग व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में दिखता है। देखिए, कुछ शब्द होते हैं जो व्यक्तिवाचक होते हैं वो जातिवाचक का कार्य भी करते हैं और कुछ शब्द जातिवाचक होते हुए भी व्यक्तिवाचक संज्ञा का कार्य करते दिखाई पड़ते हैं।
व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द का प्रयोग जातिवाचक के रूप में देखते हैं हम। जब हम किसी प्रसिद्ध व्यक्ति के नाम का प्रयोग उसके गुण बताने के लिए करते हैं, तब वे शब्द जातिवाचक संज्ञा की तरह प्रयुक्त होने लगते हैं। जैसे भीष्म पितामह दृढ़ प्रतिज्ञा के लिए मशहूर हैं, पर यदि हम कहते हैं कि रमेश तो भीष्म पितामह हैं, उसे अपने रास्ते से कोई नहीं हटा सकता, तो यहाँ रमेश स्वयं भीष्म पितामह नहीं है, बल्कि दृढ़ प्रतिज्ञ व्यक्ति हैं। ऐसी स्थिति में इस वाक्य का भीष्म पितामह शब्द पर कार्य के आधार पर जातिवाचक संज्ञा माना जाएगा। आइए अब कुछ और उदाहरण देखते हैं। भाई मुझ सूरदास की मदद करो, जो यहाँ पर सूरदास शब्द है वो जाति सूचक है, क्योंकि सूरदास शब्द सभी जो आंखों से विकलांग व्यक्ति होते हैं उनके लिए यहाँ पर प्रयोग हुआ है। मैं तो एकलव्य हूँ, गुरु के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। यहाँ पर जो एकलव्य एकलव्य शब्द है वो जातिवाचक संज्ञा माना जाएगा। वह तो विभीषण निकला, उसने अपने ही लोगों को धोखा दे दिया। विभीषण शब्द देखिए जातिवाचक बन जाएगा यहाँ पर। आइए इसी प्रकार जो जातिवाचक संज्ञा का व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग होता है उसका हम उस पर हम चर्चा कर लेते हैं। कुछ जातिवाचक संज्ञा शब्द किसी व्यक्ति विशेष के लिए प्रयुक्त होकर अपने अर्थ में रूढ़ हो जाते हैं। जैसे महात्मा जी शब्द है तो जाति संज्ञा शब्द, पर यदि कोई कहता है महात्मा जी के बलिदान के कारण ही भारत स्वतंत्र हुआ, तो यहाँ महात्मा जी शब्द जाति का बोध न कराकर महात्मा गांधी व्यक्ति विशेष का बोध करा रहा है। आइए अब इसके कुछ और उदाहरण देख लेते हैं। नेताजी ने कहा तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। अब यहाँ जो नेताजी शब्द है वो है तो जातिवाचक शब्द, लेकिन यहाँ पर वो कार्य क्या कर रहा है, व्यक्तिवाचक संज्ञा का। आज़ादी के बाद सरदार देश के उप प्रधानमंत्री बने। यहाँ पर भी सरदार जो शब्द है वो है तो जातिवाचक, लेकिन यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा का कार्य कर रहा है। पंडित जी हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे। इसी प्रकार यहाँ पंडित जी कार्य कर रहा है। भाववाचक संज्ञा का जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग। भाववाचक संज्ञा शब्दों का प्रयोग हमेशा एक वचन के लिए किया जाता है, किंतु यदि भाववाचक संज्ञा शब्द का प्रयोग बहुवचन के में किया जाए तो वह जातिवाचक संज्ञा का प्रकार्य करने के कारण जातिवाचक संज्ञा बन जाते हैं। जैसे भाववाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग और उन्हीं शब्दों का फिर हम जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग देखते हैं। बीमारी से बचकर रहो, इसका जातिवाचक के लिए कैसे प्रयोग होगा? इतनी तरह की बीमारियों से कैसे बचा जाए। प्रार्थना करो, आवश्यक सफलता मिलेगी। सबकी प्रार्थनाओं का अवश्य असर होगा। कभी किसी की बुराई मत करो। जातिवाचक में बुराइयों से बन बचकर रह, रहना। भाववाचक में परिश्रम करो, सफलता अवश्य मिलेगी। सफलताएं किसी अच्छी नहीं लगती, ये जातिवाचक में बन जाएगा। धन्यवाद। मैं डॉक्टर रवि, सहायकाचार्य, ऋषिकुल संस्कृत महाविद्यालय गुरुग्राम से। बहुत बहुत धन्यवाद।